नमस्कार दोस्तों, Tech Home Tips में आपका स्वागत है और आज आपके लिए लाई हूँ एक ऐसा घरेलू नुस्खा जो आपको दाद खाज यानी Ringworm से बिल्कुल छुटकारा दिला देगा। दोस्तों, दाद त्वचा की ऊपरी परत पर होता है। यह एक व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति को बहुत ही आसानी से फैल जाता है। दोस्तों, दाद एक ऐसी बीमारी है जो बहुत ही परेशान करती है और अगर इसका सही समय पर इलाज ना किया जाए तो यह धीरे-धीरे शरीर के बाकी हिस्सों में भी फैलने लगती है। खासकर सर्दियों या मानसून के मौसम में इसका प्रकोप कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाता है। तो सबसे पहले जानते हैं कि दाद खाज यानी Ringworm होता क्या है। दोस्तों, दाद त्वचा की ऊपरी परत पर होता है और ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को बहुत ही आसानी से फैल सकता है। दाद को अगर हम मेडिकल टर्म में कहें तो इसे Tinea भी कहते हैं। ये एक परतदार त्वचा पर गोल और लाल चिकत्ते के रूप में दिखाई देता है। इसमें बहुत जलन और खुजली होती है। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को बहुत आसानी से फैलता है, इसलिए दाद खाज में हमें बहुत ज़्यादा प्रिकॉशन लेना चाहिए। एक दूसरे के कपड़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, साथ में सफाई पर बहुत खास ध्यान रखना चाहिए। दाद खाज एक तरह का Fungal infection है जो शरीर पर काफ़ी सारे हिस्सों पर हो सकता है, जैसे कि सर पर, पैर पे, गर्दन या जो जॉइंट्स होते हैं जैसे जांघों के पास, घुटनों के पास या हमारे इंटरनल पार्ट्स पर यानी हमारे अंदरूनी अंगों के आसपास होता है। दाद की वजह से काफ़ी ज़्यादा खुजली होती है और अगर ये चेहरे या गर्दन के पास हो जाता है और इसका ठीक से इलाज नहीं किया जाए तो इससे दाग धब्बे भी छूट जाते हैं जो आसानी से ठीक नहीं होते। दोस्तों, दाद खाज की सबसे खास निशानी ये होती है कि इसमें खुजली बहुत ज़्यादा होती है और खुजली भी इस लेवल की होती है जब तक आप इसे खुजला ना लें, यानी जिस एरिया पे आपको खुजली हो रही है, इन्फेक्टेड एरिया पे, जब तक अपना हाथ रब ना कर लें या कोई चीज़ से रगड़ ना लें तब तक आराम नहीं मिलता है। अब हम बात करते हैं कि होता क्यों है दाद खाज की बेसिक रीज़न क्या है, क्यों होता है, क्योंकि अगर हमें पता होगा कि क्यों होता है तो हम इससे आसानी से बच सकते हैं। दोस्तों, ज़्यादा मीठा, नमकीन या बासी भोजन, दूषित भोजन या कम सफाई रखने से भी दाद खाज होता है। जब हमारे शरीर में कफ काफ़ी लंबे समय तक बना रहता है तो उसकी वजह से भी त्वचा में खुजली, जलन और रेडनेस आ जाती है जो बढ़कर दाद खाज का रूप ले लेता है। तो अब हमें पता चल गया कि होता क्या है, लक्षण क्या होते हैं। अब बात करते हैं हम कैसे बच सकते हैं, क्या हम अपनी लाइफस्टाइल में ऐड ऑन करें या किस तरह की लाइफस्टाइल जिएं ताकि हम दाद खाज से बच जाएं।
दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपनी डाइट में विटामिन ई ऐड ऑन करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी स्किन में जब ड्राइनेस होती है, हेल्दी नहीं होती हमारी स्किन, तब हमें दांत खाज होता है। तो अगर हम विटामिन युक्त खाने की चीज़ों को अपनी लाइफस्टाइल में ऐड करेंगे तो हमारे शरीर की इन स्किन रिलेटेड डिजीज़ से लड़ने की ताकत मजबूत होगी। इससे हमारे शरीर में Fungal infection नहीं हो पाएगा। तो विटामिन ई के लिए आप ऑलिव ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, आप सूरजमुखी के तेल का यूज़ कर सकते हैं, अखरोट, मसूर की दाल, पालक, बादाम, इन सारी चीज़ों को अपनी लाइफ में ऐड ऑन कर सकते हैं। दोस्तों, वैसे तो डॉक्टर दांत खाज में दवाई लेने की सलाह देते हैं, ट्यूब लोशन भी देते हैं, लेकिन इसे बहुत आसानी से, यानी दांत खाज को बहुत आसानी से घर में ठीक किया जा सकता है। ऐसे तमाम नुस्खे हैं जो बहुत असरदार हैं और जिनका लोग अक्सर घर में इस्तेमाल करते हैं। उन्हीं में से दो नुस्खे मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ जो 100% रिजल्ट देंगे। आप एक बार इन्हें इस्तेमाल करेंगे, आपको तुरंत से असर दिखेगा। तो ये दो नुस्खे अगर आप अप्लाई कर लेंगे तो आपको दांत खाज से आराम मिल जाएगा, साथ में आपकी स्किन बहुत हेल्दी भी हो जाएगी। तो चलिए बात करते हैं पहले नुस्खे की, जिसमें मैं इस्तेमाल कर रही हूँ लहसुन का। दोस्तों, यहाँ देखिए मैंने लिए हैं दो लहसुन की कलियाँ। लहसुन को अच्छे से छील लिया है और ये हमारे दो लहसुन तैयार है। इसके साथ मैं ले रही हूँ इसमें एक लौंग। जैसा मैंने बताया कि लौंग हमारे को इन्फेक्शन से दूर रखती है और हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। उसी तरह लहसुन में भी बहुत खासियत होती है, ये भी हमें इन्फेक्शन से दूर रखता है। इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स से हमारे शरीर को दूर रखती हैं। अब हमें क्या करना है, ये लौंग और लहसुन को बारीक सा कूट लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये कूटनी ली है और इस कूटनी में मैं इन दोनों चीज़ों को अच्छे से कूट लूँगी तो एक हमारा पेस्ट बनके तैयार हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, इस तरह से हमारा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच शहद। दोस्तों, शहद हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, स्किन को मॉइस्चराइज रखता है और जब स्किन में सॉफ्टनेस रहती है, मॉइस्चराइज रहता है, तो हमारी स्किन में इन्फेक्शंस नहीं आते। तो ये तीनों चीज़ें जब आपस में मिलेंगी तो एक बहुत अच्छी होम रेमेडी तैयार होगी। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल है तो आप आधा चम्मच इसमें ऑलिव ऑयल भी डाल देंगे। अगर ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप रहने दीजिए, लेकिन अगर ऑलिव ऑयल है तो आपके लिए ये होम रेमेडी दांत खाज खुजली को ठीक करने के लिए एक रामबाण से कम नहीं होगी। तो आधा चम्मच मेरे पास ऑलिव ऑयल है, वो भी मैं इसमें डाल दूंगी। और देखिए ये पेस्ट बनकर हमारा तैयार हो गया है। और ये जो पेस्ट है ये इतना असरदार है कि आपको एक बार लगाने से ही इफेक्ट दिखना शुरू हो जाएगा।
बात करते हैं लगाना कैसे है, तो अब जिस भी एरिया में हमें दांत खाज है पहले उस एरिया को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। अब उस साफ़ की हुई एरिया में ये जो हमने पेस्ट बनाया है इसको एक अच्छी लेयर में लगा देंगे और फिर इसको लगभग एक इसको लगभग एक घंटे तक यहाँ पर लगे रहने देंगे। दोस्तों, अगर ये आपको दांत खाज कुछ ऐसी एरिया पे है जहाँ आप ये क्रीम लगा रहे हैं और उसके बाद आपको कपड़ा पहनना है, तो आप ऐसा कीजिए कि इस क्रीम को लगाने के बाद इसके ऊपर एक कॉटन का इसके ऊपर एक कॉटन रख दीजिए और उसके बाद उसके ऊपर थोड़ी टेप लगा दीजिए। तो इस तरह से करने से वो आपने जो लोशन लगाया है वो अपनी जगह यानी दांत खाज के ऊपर बना रहेगा और एक घंटे तक आराम से अपना असर दिखाता रहेगा। और अगर आपको दांत खाज ऐसी खुली एरिया में है तो आप सीधे ही लोशन लगा के उसे खुला ही छोड़ दीजिए। अब एक घंटे के बाद हमें इस लोशन को गुनगुने पानी से धो लेना है और इस पेस्ट को आपको हफ्ते में दो से तीन बार लगाना है। आप पहली बार में ही असर देखने लगेंगे और आपका दांत खाज इस तरह से गायब हो जाएगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि स्किन में कभी दांत खाज हुआ भी था कि नहीं। दोस्तों, अब बात करते हैं दूसरी होम रेमेडी की जो बहुत ही इजी है। तो इस होम रेमेडी में मैं इस्तेमाल कर रही हूँ हल्दी का। दोस्तों, हम सभी को पता है कि हल्दी एक नेचुरल एंटीबायोटिक की तरह काम करता है और हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ मैं आधा चम्मच ले रही हूँ हल्दी। इसके साथ मैं दोस्तों इस्तेमाल कर रही हूँ एलोवेरा का। दोस्तों, एलोवेरा एक एंटी फंगल और जीवाणुरोधी लिक्विड की तरह काम करता है। इजीली हमें एलोवेरा मिल जाता है। अगर आपने घर में पौधा लगा रखा है तो आप उससे भी एलोवेरा ले सकते हैं। यहाँ मैं एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। एक चम्मच एलोवेरा जेल लिया है। अब हम डालेंगे इसमें एक छोटा चम्मच नारियल के तेल का। दोस्तों, त्वचा संबंधी समस्याओं के लिए नारियल का तेल बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये ना केवल खुजली वाली त्वचा को राहत देता है बल्कि हमारी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है, सॉफ्ट रखता है। इसलिए खासकर सर्दियों में तो नारियल का तेल बहुत ही बढ़िया होता है। अब इन तीनों चीज़ों को मैं अच्छे से मिला के फेंट लूँगी और अब आपका ये जो ऑयल बन के तैयार हुआ है, ये जो पेस्ट बन के तैयार हुआ है, इसे आपको लगाना है। सबसे पहले तो आपका जो भी दांत खाज खुजली वाला एरिया है आप उसको दिन में लगा दीजिए। दिन में आप एक अच्छी सी लेयर इसमें लगा दीजिए और आप इसे छोड़ दीजिए। इस होम रेमेडी का ये फ़ायदा है कि आप इसे कभी भी कहीं भी लगा सकते हैं। कोई भी एरिया में आपको दांत खाज है आप उसे लगा सकते हैं। रात को सोने से पहले आपको ये लोशन ज़रूर लगाना है। आपके जहाँ जहाँ दांत खाज है वहाँ पर लगा लीजिए। थोड़े हल्के कपड़े पहनिए ताकि ये लोशन अपना अच्छे से काम कर पाए और बस इसे लगा के छोड़ दीजिए। सुबह हल्के गुनगुने पानी से नहा लीजिए या जो भी इन्फेक्टेड एरिया है उसे हल्के गुनगुने पानी से साफ़ कर लीजिए।
ये होम रेमेडी तुरंत से असर दिखाना शुरू करेगी और बहुत इजी टू मेक है और इजी टू अप्लाई है। तो आप इस वाली होम रेमेडी को तो ज़रूर ही अप्लाई कीजिए, आपको तुरंत से असर दिखेगा। साथ में स्किन जो दांत खाज खुजली की वजह से ख़राब हो गई है वो भी बहुत अच्छे से ठीक हो जाएगी और स्किन का अच्छा सा नेचुरल ग्लो मेंटेन रहेगा। तो दोस्तों, ये दोनों ही daad khaj khujli की होम रेमेडीज़ को आप ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये होम रेमेडीज़ आपको कैसी लगी और इन होम रेमेडीज़ को आपने अगर अप्लाई किया तो आपको क्या असर देखने को मिला। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल से अब तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। आपको इस तरह के वीडियोज़ और देखने को मिलते रहेंगे। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।